हाय ऑल, कैसे हैं आप सब? I hope that आप सब बहुत बढ़िया होंगे और बहुत मजे से अपनी लाइफ जी रहे होंगे हमेशा की तरह, है ना? तो आपको ये भी अब तक पता लग चुका होगा कि लाइफ को जीना जितना इंपॉर्टेंट है उसी के साथ साथ पढ़ाई भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैम स्टार्टिंग तो करती है लाइफ की बातों से, फिर मैम आ जाती है पढ़ाई पे, है ना? तो येस, लाइफ को एंजॉय करना, उसी के एंजॉयमेंट में ना अपना पढ़ाई भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो we should never ever forget कि पढ़ाई क्या होती है और हमें कैसे करनी है, राइट? तो इसी पढ़ाई के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम चलने वाले हैं अपने सेम चैप्टर के साथ। तो मैं आप सबका स्वागत करती हूँ फिर से आपके अपने चैनल Scoreplus Foundation पे, जहाँ पे हम साथ में मिलकर चीज़ों को पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं और एग्जीक्यूट करना सीख रहे हैं, राइट? किसके साथ? मेरे साथ। और मैं हूँ प्रियंका झा, आपकी बायोलॉजी की ट्यूटर, और हम साथ में देख रहे थे एक न्यू चैप्टर जो कि अब तो बिल्कुल भी नया नहीं रह गया। Almost we are done with the crops, right? तो चैप्टर का नाम था बेटा जी Improvement in Food Resources, और इसमें हमने काफी सारी चीजें जान ली हैं और हम स्टार्ट कर चुके थे अपने न्यू टॉपिक के साथ, जब हम बात करते बेटा कि हम कैसे क्रॉप्स में जो इम्प्रूवमेंट है वो ला सकते हैं। तो जब हम क्रॉप इंप्रूवमेंट की बात कर रहे थे तो हमने डील कर लिया था अपने क्रॉप वेराइटी इंप्रूवमेंट के साथ, है ना? क्रॉप वेराइटी इंप्रूवमेंट तो हमने देख रहे थे कि हम कैसे कैसे अलग-अलग फैक्टर्स पे काम करके अपने क्रॉप की जो वेराइटी है ओवरऑल उसको बढ़िया कर सकते हैं, राइट? एंड then हमने क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट स्टार्ट किया था, जिसमें कि हमने न्यूट्रिएंट्स के बारे में पढ़ा था, राइट? अगर हम क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट की बात करते हैं तो इसमें बेटा जी तीन चीजें आएंगी। सबसे पहले तो ऑब्वियस सी बात है न्यूट्रिएंट्स को जो हमें प्रोवाइड करना है प्लांट्स को, यानी कि न्यूट्रिएंट रिप्लेनिशमेंट हमने देखा, जिसमें हमने मैन्योर, फर्टिलाइजर्स, इन चीज़ों के बारे में पढ़ा था और इसी में हमने ऑर्गेनिक फार्मिंग भी सीखी थी। उसके बाद ऑब्वियसली खाने के साथ साथ पानी चाहिए प्लांट्स को, राइट? तो हमने इरिगेशन टेक्निक्स के बारे में भी कल सीखा था। और जब हमने इरिगेशन सीखी थी तो इसमें भी हमने अलग-अलग तरीके, हमने कैनाल सिस्टम देखा था, हमने टैंक्स देखा था, रिवर लिफ्ट सिस्टम देखा था, ड्रिप एंड स्प्रिंकलर सिस्टम भी हमने देखा था। एंड आज बच्चे इसी में थर्ड चीज जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जब हम क्रॉप्स लगा रहे हैं उसको लगाने का भी तो एक तरीका होना चाहिए ना, राइट? जब हम लगाने के तरीके की बात करते हैं कि how the crop should be planted, यानी कि क्रॉपिंग पैटर्न जो है वो कैसा होना चाहिए, तो वो चीज आज हम सीखने वाले हैं। हम आज सीखेंगे अलग-अलग क्रॉप पैटर्न्स के बारे में कि कैसे हम अलग-अलग पैटर्न्स वो करके अपने क्रॉप्स को उगा सकते हैं और इससे क्या-क्या बेनिफिट्स होंगे फार्मर को या फिर जो कंज्यूमर्स हैं उनको। एंड उसी के बाद बेटा हम डील करने वाले हैं अपने क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट की, क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट की, राइट? बहुत बार ना ये प्रोडक्शन और प्रोटेक्शन जो है वो सेम सेम सुनाई देता है, तो क्रॉप प्रोटेक्शन की, जिसमें कि हम बात करेंगे कि हम वीड्स से कैसे अपने प्लांट्स को बचाएं, अलग-अलग इंसेक्ट से कैसे अपने प्लांट्स को बचाएं, एंड लास्टली डिजीजेस से हम कैसे अपने प्लांट्स को बचाएं। मतलब कि ना अब ये बात आ गई कि हमने सब कुछ सीख लिया है, राइट, और ऑलमोस्ट सब कुछ डन हो गया, बस फाइनल टचेस जो रह गए हैं वो देना बाकी है। तो वही ये सारी चीज़ें, तो प्लीज़ बने रहिए क्योंकि ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं और यहाँ से ना डायरेक्ट क्वेश्चंस बनते हैं। ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट है और इसी के साथ जब हम बात करते हैं प्रोटेक्शन मैनेजमेंट की तब भी वो चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है, राइट। तो ये सारी चीज़ें हमने देखनी है। तो let's just begin with the crop pattern first, right. तो जब हम क्रॉपिंग पैटर्न की बेटा बात करते हैं, राइट, क्रॉपिंग पैटर्न से हम समझते क्या है, इसका मतलब क्या है। क्रॉपिंग पैटर्न जो होता है, हम सिंपली कह सकते हैं that this is the pattern, pattern in which seeds of, चाहे तो एक टाइप की क्रॉप की बात कर लो या अलग-अलग क्रॉप जो है उसके सीड्स सो किए जाते हैं। तो patterns in which seeds of crop are sown, ठीक है। तो ये बात हो जाएगी जब हम अपने क्रॉप्स को लगाने की बात कर रहे हैं, जब हम किस तरीके से क्रॉप लगा रहे हैं उसी को हम क्रॉपिंग पैटर्न कहते हैं। और ये जो क्रॉपिंग पैटर्न है अपने पास तीन मेन टाइप के होते हैं, यानी कि मिक्स्ड क्रॉपिंग है, crop rotation and finally intercropping जो है अपने पास आ जाती है। और इसी को हम बेटा डिटेल में देखने वाले हैं। डिटेल से पहले ना एक बार हमेशा की तरह देख लेते हैं कि इन चीजों से हमें क्या समझ आ रहा है, कि हम इनको सोच के, इनको पढ़ के क्या समझ सकते हैं कि अच्छा ठीक है, यहाँ किस चीज की बात जो है वो हो रही है। तो इसमें अगर हम यहाँ स्टार्ट करें मिक्स्ड क्रॉपिंग से, तो मिक्स्ड का क्या मतलब होता है? मिला हुआ, है ना, सब चीजें जो है वो एकदम मिली जुली जो है वो है। तो मिली हुई चीजें होंगी, मतलब क्या मतलब है इसका, राइट। तो मिक्स्ड क्रॉपिंग मतलब कि जो भी बेटा आप उगा रहे हो वो एकदम से मिली जुली होगी, यानी कि अलग-अलग जो सीड्स हैं अलग-अलग प्लांट्स के वो हम एक ही लैंड पर उगाने वाले हैं, ठीक है। ये चीज होगी अपने मिक्स्ड क्रॉपिंग में। क्रॉप रोटेशन, रोटेशन का क्या मतलब होता है? अदला बदली, है ना। इससे हम क्या देख सकते हैं, इस रोटेशन का मतलब होता है अदला बदली, मतलब कि जब हम क्रॉप्स लगाएंगे तो हम क्रॉप्स में अदल बदल करने वाले हैं, कभी ये तो कभी वो, राइट। और क्या करेंगे वो चीज हम सीखेंगे। एंड लास्ट में इंटरक्रॉपिंग, मतलब कि बीच बीच में जो हमने क्रॉप्स हैं वो लगा दिए, राइट। इसमें देखो इंटरक्रॉपिंग में भी हम कह सकते हैं कि साथ में चीजें जो हैं वो लगाई गई हैं, या फिर हम ये कह सकते हैं इंटर का क्या मतलब होता है, बीच में, राइट। अगर इसी में तुम ये वाला वर्ड पकड़ लो इंस्टेड ऑफ ये पूरा वर्ड, लेट्स जस्ट, uh, Go with inter. Inter की अगर हम बात करें तो क्या मतलब होता है, बीच में, है ना, तो बीच में, क्रॉप के बीच में, राइट। थोड़ा थोड़ा हिंट आपको इन चीजों से मिल गया होगा कि यहाँ पे क्या क्या होने वाला है। तो बेटा अगर आपको आइडिया लग गया है तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं लगा तो कोई बात नहीं। अब एक एक करके सारी चीजों के बारे में हम डिटेल में जानते हैं और स्टार्ट करेंगे अपने मिक्स्ड क्रॉपिंग के साथ। तो मिक्स्ड क्रॉपिंग की जब हम बात कर रहे हैं, इस केस में क्या होता है कि जो भी अपने क्रॉप्स हैं, लेट्स से मैंने यहाँ पे एक पीस ऑफ लैंड बनाया, राइट। अब ऑब्वियसली इस पीस ऑफ लैंड में मुझे क्या उगाने हैं, क्रॉप्स उगाने हैं, राइट। तो इसमें instead of a single crop, right, एक क्रॉप की जगह मैंने क्या करना है, मैंने दो या तीन क्रॉप्स जो हैं वो लगा देने हैं। मतलब कि मान लो ये जो येलो वाला है ये हो गया बेटा अपना मेज, ठीक है, ये क्या हो गया, ये हो गया मेज। चलो इसको मेज ना लेके इसको वीट लेते हैं, ठीक है, ये हो गया अपना वीट। और अगर इसी में, इसी में मैंने कर दिया क्या, मैंने कहीं कहीं पे भुट्टे का भी पेड़ लगा दिया, मतलब कि मैंने इसी में जो मेज है वो भी उगा दिया, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो येलो वाला ये क्या हो गया, मेज। तो एक ही पीस ऑफ लैंड में जो दो या दो से ज्यादा क्रॉप कॉम्बिनेशंस उगाए जाते हैं, तो इस तकनीक को, इस पैटर्न को बेटा मिक्स्ड क्रॉपिंग कहते हैं। जैसे कि हम यहाँ देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ वीट है और साथ में मेज है, तो इसी वजह से क्या होगा, अब ऑब्वियसली जब फार्मर्स हैं और वो ट्राई करेंगे कि हमें जो चीजें हैं वो इजीली मिल जाएं, तो वो ऑब्वियसली इसमें एक ही फील्ड में एक, दो, दो या दो से ज्यादा क्रॉप्स को साथ में उगा सकते हैं। तो हम अगर यहाँ लिखेंगे कि इसकी डेफिनेशन क्या होती है, तो क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं that this is the technique of growing, technique of growing two, क्या लिखा है टू, देखो, हाँ, टू और more crops on the same piece of land, है ना, same piece of land. और एक शब्द जो बहुत इंपॉर्टेंट है इसकी डेफिनेशन में वो है साइमल्टेनियसली, ठीक है, कि एक ही साथ जो हम हैं वो क्रॉप उगाने वाले हैं और यहाँ पे एक ही पीस ऑफ लैंड पे क्रॉप जो है वो उगेंगे, राइट। और अगर हम बोले कि क्या-क्या क्रॉप कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं, राइट, मिक्स क्रॉपिंग के टाइम पे, तो जो जनरली हमने बेटा ऑब्जर्व किया है उसमें से एक तो हमने पहले लिख दिया, दैट इज वीट प्लस मेज, ठीक है, वीट प्लस मेज हो सकता है। इसके अलावा जैसे हम उगाते हैं अपना उड़द की दाल, लेट्स से कि हम जो है उड़द की दाल जो है बेटा वो उगा रहे हैं, तो उड़द की दाल के साथ हम मक्का उगा सकते हैं, राइट। तो सेम वे मेज प्लस उड़द बीन, जो उड़द की दाल होती है ना, काली दाल होती है ये, राइट। अगर नहीं पता तो घर में किसी से पूछ लो कि माँ, पापा, दादा, दादी, भैया, भैया, दीदी जो भी है उनसे पूछ लो कि उड़द दाल क्या होती है। भैया दीदी को तो पता नहीं, खैर पता होगा नहीं पता होगा, पता होगा तो पूछ सकते हो कि उड़द दाल क्या होती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि और क्या क्या कॉम्बिनेशंस हमारे पास बन सकते हैं, तो कॉम्बिनेशंस में बेटा अपने पास आ जाता है पिजन, पिजन पी। अब बोल के मैम ये क्या है, पिजन तो कबूतर को नहीं बोलते। जी हाँ, जो अपना पिजन पी है इसके साथ हम सॉर्गम जो है वो उगा सकते हैं, राइट। सॉर्गम कुछ नहीं होता, जो गाय को डालने वाला चारा होता है ना, वही होता है, ठीक है, सॉर्गम चारे को बोलते हैं। अब पिजन पी क्या होता है मैम, कबूतर का मटर? <laughs> नहीं, पिजन पी जो ये मसूर दाल होती है, जो ऑरेंज कलर वाली दाल होती है ना, पिजन पी उसे बोला जाता है, ठीक है। तो ये हो गया जी अपना थर्ड कॉम्बिनेशन। और भी कॉम्बिनेशन जानने हैं तो चलो और भी जो कॉम्बिनेशन है हम वो लिख देते हैं, राइट। अब चौथा कॉम्बिनेशन वीट प्लस चिकपी। अब मैम चिकपी क्या होता है, कैसे कैसे नाम है। चिकपी जो है बेटा ये अपना व्हाइट वाला चना जो होता है ना, छोले, वो होते हैं, ठीक है। तो गेहूं के साथ हम चिकपी जो है वो भी उगा सकते हैं। तो ये हो गए बेटा अपने क्रॉप कॉम्बिनेशंस जो फॉलो किए जा सकते हैं जब हम बात कर रहे हैं अपने मिक्स्ड क्रॉपिंग की, राइट। तो ये जो है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और इसे हम यहाँ पे थोड़ा सा कम जगह में एडजस्ट करके फिट कर देंगे, राइट। तो ये हो गए बेटा अपने सारे के सारे जो भी क्रॉप कॉम्बिनेशंस हैं, एंड आई होप दैट ये चीज़ सबको क्लियर हो गई होगी। अब थोड़ा और आगे चलते हैं और जो ये मिक्स्ड क्रॉपिंग है इसके फायदे और नुकसान के बारे में जानते हैं। ऑब्वियस सी चीज़ है ना कि कोई चीज़ हो रही है तो उसके फायदे भी होंगे और उसके नुकसान भी होंगे। तो फायदे तो हमने यहाँ पे ऑलमोस्ट देख ही लिए कि देखो यहाँ पे इतना कॉम्बिनेशन उग रहा है, तो इससे थोड़ा बहुत दिमाग लगा के वी कैन सी कि क्या क्या जो इसके एडवांटेजेस हैं वो हो सकते हैं, राइट। तो अगर हम बात करें बेटा पहले एडवांटेजेस की, राइट, तो एडवांटेजेस में ऑब्वियसली हमारे पास काफी सारे जो एडवांटेजेस हैं वो आ जाएंगे। यहाँ पे अगर सबसे पहली चीज देखो, क्योंकि क्योंकि जो फार्मर्स हैं वो एक साथ दो या तीन क्रॉप्स लगा रहे हैं, तो अगर कोई एक फसल खराब हुई भी तो फर्क नहीं पड़ेगा कि लेट से यहाँ पे हमने अपना जो गेहूँ है और जो चिकपी है यानी कि छोले हैं वो साथ में लगा रखे हैं, तो अगर गेहूँ खराब भी हो गया तो फार्मर का बहुत नुकसान नहीं होगा। नुकसान जरूर होगा कि गेहूँ नहीं हुए, लेकिन क्योंकि छोले हो रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि it is going to create a major loss. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं एक चीज, वो क्या लिख सकते हैं कि जो अपना क्रॉप फेलियर का रिस्क है वो इससे कम हो जाता है, राइट। तो हम लिख देंगे यहाँ पे क्या, that risk of crop failure is reduced, ठीक है, risk of crop failure is reduced, right. अब इसके अलावा अगर हम बोलें कि भाई और क्या-क्या चीजें यहाँ पर हो रही हैं, तो बेटा हम यहाँ पे ये लिख सकते हैं कि जो अपने फार्मर्स हैं वो फार्मर्स हैं वो क्योंकि उन्हें एक साथ दो या उससे ज्यादा क्रॉप्स मिल रहे हैं तो कहीं ना कहीं उनके घर की नीड्स भी पूरी हो रही है। जैसे कि यही एग्जांपल ले लो, वीट और चिकपी का मतलब आटा भी मिल जाएगा गेहूँ से और चने की सब्जी बन जाएगी। तो अल्टीमेटली जब एक बार उन्होंने चीज उगाई एक पीस ऑफ लैंड से, तो उनकी जो फैमिली की नीड्स हैं वो पूरी हो रही है, राइट। तो हम यहाँ क्या लिख सकते हैं कि farmers are able to harvest and get cereals and other crops together, जिससे कि वो अपनी घर की नीड्स भी पूरी कर सकते हैं और मार्केट में भी ऑब्वियसली सेल कर सकते हैं, ठीक है। अब ये चीज हो गई। इसके अलावा एक और चीज अगर आप यहाँ ध्यान दें, यहाँ अगर देखोगे तो ये मेज और उड़द जो है हम साथ उगा रहे हैं, या फिर आप सॉर्गम और पिजन पी या फिर जो भी कॉम्बिनेशन है उनके एग्जाम्पल ले लीजिए। तो ये जो बेटा एग्जाम्पल्स है ना, ये जो क्रॉप साथ में उगाए जा रहे हैं, एक दूसरे से एक दोनों को फायदा है। मतलब कि ये जो उड़द है, उड़द क्योंकि पल्स में आता है, पल्सेस जो होता है अपने दालों की कैटेगरी में आता है, इसका जो प्लांट होता है ना बेटा, ये होता है लेग्यूमिनस प्लांट्स। और लेग्यूमिनस प्लांट्स जो है ना वो बहुत ज्यादा फेमस है अपने किस काम के लिए, अपने नाइट्रोजन फिक्सिंग वाले काम के लिए, जो कि ये एक बैक्टीरिया के साथ एसोसिएशन में रह के करते हैं, राइट। तो क्योंकि ये नाइट्रोजन फिक्सेशन कर रहे हैं तो मेज को अच्छे खासे अमाउंट में नाइट्रोजन मिल जाता है, या ये कह लो कि इसको न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं, और ये काफी अच्छे से जो है अपनी ग्रोथ कर पाता है, राइट। तो हम यहाँ पे अगर बोलेंगे कि भाई थर्ड पॉइंट क्या लिखे, तो थर्ड पॉइंट में हम सिंपली ये लिख सकते हैं कि क्योंकि इन दोनों प्लांट्स का एक दूसरे पे कॉम्प्लीमेंट्री इफेक्ट है, तो ओवरऑल प्रोड्यूस जो है हमारा, ओवरऑल प्रोड्यूस यानी कि जो पूरी फसल है बेटा वो बढ़ जाती है, ठीक है।
Overall produce is increased. एक ये चीज हो गई अपने मिक्स्ड फार्मिंग के फायदे में। और लास्टली अगर हम बोलें तो क्योंकि अगेन इन दोनों का एक दूसरे पे कॉम्प्लीमेंट्री काम चल रहा है कि एक से दूसरे को फायदा है, तो इन्वेजन ऑफ पेस्ट्स जो हैं, मतलब कि जो भी हमारे पास चाहे कीड़े मकोड़े कह लो या फिर डिजीजेस हैं, वो कम हो जाता है, ठीक है, इज रिड्यूस्ड। तो ये सारे जो है बेटा ये मेन मेन फायदे हैं या फिर कह लो एडवांटेजेस हैं जब हम मिक्स्ड क्रॉपिंग की बात कर रहे हैं, राइट। अब अगर ऑब्वियसली किसी चीज के एडवांटेजेस हैं तो उसके डिसएडवांटेजेस भी होंगे, बिल्कुल होंगे, है ना। तो वैसे ही अगर एक सिक्के का एक पहलू देखा है तो सिक्का पलट के भी देखना चाहिए कि क्या इसके डिसएडवांटेजेस हैं। तो बेटा बिल्कुल है। सबसे पहला अगर हम डिसएडवांटेज बोले तो यहाँ पे तुम यही क्रॉप कॉम्बिनेशन देखो या फिर सिंपली इसके मतलब को अगर तुम जान लो तो तुम्हें ये पता लग जाएगा कि क्योंकि यहाँ पे जो सीड्स हैं वो मिक्स किए गए हैं, है ना। एक पीस ऑफ लैंड पे तुम दोनों ही क्रॉप साथ में उगा रहे हो तो अब दोनों जो क्रॉप्स हैं उनकी मैच्योरेशन का टाइम तो सेम नहीं होगा। ऐसा तो बिल्कुल नहीं है कि मेज और उड़द दोनों साथ साथ में पकेंगे, है ना। तो ऑब्वियसली इनका जो हार्वेस्टिंग का टाइम है या इनका थ्रेशिंग का टाइम है बेटा, क्योंकि वो अलग है, इस वजह से क्रॉप की हार्वेस्टिंग एंड थ्रेशिंग में जो है प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पे पहला हम क्या लिख देंगे, crop harvesting and threshing, crop harvesting and threshing becomes difficult, ठीक है। थ्रेशिंग देखो, अपनी हार्वेस्टिंग क्या होती है, जब क्रॉप अपना मैच्योर हो गया उसके बाद उसको काटना। अब पूरी की पूरी जो तुम्हारी टहनी है जिसपे सीड्स लगे हुए हैं वो तुम्हारे काम के नहीं है, टहनी तुम्हें नहीं चाहिए, तुम्हें सिर्फ सीड चाहिए। तो उन टहनी से, राइट, उस स्टॉक से उसके ऊपर जो वो सीड है यानी कि जो ग्रेन है वो अलग करना है। तो जब स्टॉक से बेटा ग्रेन को अलग किया जाता है उस प्रोसेस को थ्रेशिंग कहते हैं, ठीक है। तो भाई यहाँ तो मैच्योर ही साथ नहीं होंगे तो इनकी थ्रेशिंग क्या ही सही से साथ में होगी, राइट। तो हार्वेस्टिंग और थ्रेशिंग जो है बेटा वो डिफिकल्ट हो जाती है। अब दूसरी चीज, दूसरी चीज ये है कि ऑब्वियसली क्योंकि प्लांट कॉम्बिनेशन अलग-अलग है तो प्लांट की नीड भी तो अलग है ना। जो प्लांट्स है बेटा, हर प्लांट को अपना खुद का फर्टिलाइजर चाहिए, राइट। किसी को ऐसा हो सकता है कि नाइट्रोजन ज्यादा चाहिए, किसी को पोटेशियम ज्यादा चाहिए। तो क्योंकि यहाँ पे मिक्स्ड है, अरे बहुत रैंडम तरीके से लगाया हुआ है हमने कि यहाँ पे अगर एक क्रॉप अपनी मेन उग रही है तो इसी के बीच बीच में हमने क्या कर दिया है, हमने इसी के बीच बीच में रैंडमली जो है दूसरे सीड्स भी डाल दिए हैं। इसमें पता क्या किया जाता है, बोने से पहले ही सीड को मिला लिया जाता है।
है ना, कि तुमने हाथ में एक मुट्ठी गेहूँ ले ली और एक मुट्ठी मसूर दाल का वो ले लिया, मिक्स कर लिया और साथ में फेंक दिया, राइट। ये जो अगर फेंक के हम आ, वो करते हैं ना, क्रॉप लगाते हैं, तो वो एक टेक्निक होती है, राइट। इसके अलावा जब हम एकदम अच्छे से बीज को बोते हैं वो एक टेक्निक होती है। तो सोइंग के बेटा अलग अलग टेक्निक्स होती हैं, राइट। उस चीज़ को हम नहीं देखेंगे, ये चीज़ आप एट क्लास में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और कभी चाहे तो हम इसके ऊपर एक अलग से सेपरेट वीडियो बना देंगे, बट वो आपके चैप्टर का पार्ट नहीं है, आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, राइट। तो यहाँ पे अगर हम बोले कि इससे मैम आप क्या कहना चाहते हो, तो बेटा मैम आपको ये कहना चाहती है क्योंकि प्लांट की नीड्स अलग हैं तो फर्टिलाइजर और साथ ही साथ पेस्टिसाइड्स का भी यूज जो है वो यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पे हर प्लांट को अपना फर्टिलाइजर चाहिए और हर प्लांट के ऊपर कीड़े मकोड़े भी अलग अलग ही आते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जो कीड़ा उड़ते उड़ते आके मेज को खा रहा है यानी भुट्टे के प्लांट को खा रहा है वही जाके अपने जो भी यहाँ पे उड़द दाल है उसको भी खाएगा, राइट। क्या पता किसी और कीड़े को उड़द दाल पसंद हो, है ना, तो उस कीड़े को मारने के लिए तो हमें अलग दवाई चाहिए और जिसको मक्का पसंद है उस कीड़े को मारने के लिए अलग दवाई चाहिए। एक ही दवाई से तो सारी दवाइयाँ बीमारियाँ नहीं ठीक होती ना, राइट। तो वही कंसेप्ट यहाँ पे भी लगाना है। हम सिंपली यहाँ पे क्या कह देंगे, दैट यूज ऑफ फर्टिलाइजर, थोड़ी सी यहाँ स्पेलिंग गड़बड़ हो गई है, चेंज करते हैं, yes, use of fertilizer and pesticides pesticides becomes difficult, ठीक है। ये भी जो है बेटा इसका एक अपना डिसएडवांटेज जो है वो हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो हमने देखा कि डेफिनेशन क्या है, हम क्या क्या क्रॉप प्रोडक्शन, क्या क्या क्रॉप कॉम्बिनेशन यूज कर सकते हैं, इसके एडवांटेजेस क्या हो जाएँगे, इसके डिसएडवांटेजेस क्या हो जाएँगे। और इसके अलावा अगर हम बोले तो यहाँ पे एक और चीज है दैट मिक्स्ड कंजप्शन जो है, मिक्स्ड कंजम्पशन मतलब कि जब तुम उगा रहे हो ऑब्वियसली ऐसे है कि अगर तुम थ्रेशिंग करोगे तो गेहूँ के बीज जो है वो मसूर दाल के साथ मिल सकते हैं, राइट। तो मिक्सिंग ऑफ जो अपना सीड्स है वो हो सकता है। तो मिक्स कंजप्शन की जगह हम एक काम करते हैं, हम लिखते हैं मिक्स या फिर mixing, right, mixing of grains जो है वो हो सकती है, राइट। तो mixing of grains is observed, ये भी एक इसका डिसएडवांटेज हो गया। एंड यहाँ पे ये सारी की सारी चीजें आपको मिक्स क्रॉपिंग के लिए एक जगह पे मिल गई हैं। और इसी के साथ मुझे लगता है कि अब हमें चलना चाहिए आगे towards the next one, that is intercropping. अब इंटरक्रॉपिंग जैसे कि मैंने कहा था कि तुम नाम से ही जान सकते हो कि यहाँ पे एक ही फील्ड में क्रॉप्स तो लगाए जाएंगे, ऑब्वियसली यहाँ पे अलग-अलग हम क्रॉप्स लगा रहे हैं, लेकिन क्योंकि इंटरक्रॉपिंग कह रहे हैं, इंटर का मतलब बीच में होता है, तो अगर हम बोलेंगे कि कैसा दिखेगा मैम, तो बेटा ये अगर अपना फील्ड है ना, तो इस फील्ड में अगर मैं कह रही हूँ कि भाई इस रो में मैंने अपनी मेन क्रॉप लगाई, ठीक है, मुझे अपनी मेन क्रॉप की तीन क्यारियां बनानी थी, तो मैंने मेन क्रॉप को तीन क्यारियों में लगा दिया। यहाँ प्रॉपर रोज बनेंगे, क्यारियां जो है वो बनती हैं, और इनके बीच में यहाँ पे भी हम दूसरे क्रॉप्स उगाएंगे, लेकिन बेटा एक अच्छा खासा पैटर्न जो है वो फॉलो किया जाता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैं क्या करूंगी, यहाँ पे मैंने छीट दिया सारी चीजों को लेके, मतलब बस फेंक दिया, जैसे कि मिक्स क्रॉपिंग किया था हमने। यहाँ पे भी हम अलग-अलग तरीके के सीड्स लगाएंगे, लेकिन उनका अपना एक पैटर्न होगा। तो अगर तुम इसी चीज को ऑब्जर्व करो और इसको थोड़ा सा रिलेट करना चाहो मिक्स क्रॉपिंग के साथ, तो तुम्हें काफी हद तक आइडिया लग जाएगा कि भाई ये चीज काफी अलग है when we are trying to compare this with the one जो हमने इससे पहले देखा है। ठीक है, तो इंटरक्रॉपिंग की अगर हम बात कर रहे हैं और इसके बारे में लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे हम? लिखेंगे that this is the technique, this is the technique in which, in which the seeds of different crops are sown in same piece of land. यहां तक जो डेफिनेशन है बेटा वो सेम होगी, लेकिन अब इसके बाद जो है वो थोड़ी चेंज हो जाएगी। दैट इज इस केस में हम इन डिफरेंट रोज जो हैं अपने प्लांट्स लगा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे अलग-अलग क्यारियों में जो है हम पौधे को लगाएंगे, जिसकी वजह से जो भी हम अपना प्लांट उगा रहे हैं, जो बेटा प्लांट है मेन क्रॉप से जो अपना दूसरा वाला क्रॉप है वो अलग-अलग रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बोलेंगे कि जो इंटरक्रॉपिंग हो रही है, इंटरक्रॉपिंग में क्या सीड्स जो है वो मिक्स हो रहे हैं, तो इन दिस केस जो सीड्स हैं of two crops are not mixed, जबकि मिक्स्ड क्रॉपिंग में हम पहले ही मिला रहे थे एंड देन उसके बाद जो है बेटा उसकी यूटिलाइजेशन हो रही थी। इसी के अलावा अगर हम थोड़ा और आगे जाएं तो इस केस में सेट पैटर्न्स जो हैं, सेट पैटर्न्स चाहे तो दोनों यहीं पे लिख दो, डेफिनेशन में लिख सकते हो in set pattern, right, in सेट पैटर्न्स की, ठीक है, मुझे इस तरीके से ही अपने क्रॉप को उगाना है, राइट। तो इसकी वजह से क्या होगा, अगर हम अब थोड़े से एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस देखें तो चलो एक जगह लिख देते हैं एडवांटेजेस, ठीक है। तो इसके बेटा फायदे क्या होंगे? सबसे पहला फायदा तो इसका यही होगा, the crops are not mixed, the crops are not mixed, ठीक है, ये हो गया इसका एक फायदा। अब दूसरा फायदा क्या है, जैसे पहले वाले में क्योंकि सारे पौधे एक साथ मिले हुए थे तो फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड यूज करना मुश्किल हो रहा था, लेकिन यहाँ पे क्योंकि हमने अलग-अलग क्यारियों में पौधों को लगाया है तो इसकी वजह से जो यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स हैं, है ना, फर्टिलाइजर्स कह लो या फिर जो अपना पेस्टिसाइड्स है इज इजी, ठीक है, वो यहाँ पे इजी जो है वो हो जाता है। अब इसी के साथ जो अपनी हार्वेस्टिंग वाला पॉइंट था वो भी यहाँ पे इजी हो जाएगा कि ठीक है, अगर मेरी इस क्यारी की जो चीजें हैं वो पहले पक रही हैं तो मैं इनको पहले हार्वेस्ट कर लूंगी और उसके बाद जब दूसरा पकेगा तो तब उसको हार्वेस्ट कर लूंगी, है ना। तो इसी चीज की वजह से हम कह सकते हैं कि harvesting and threshing of crop, threshing of crop is easy, ठीक है। तो ये जो है ये अगेन अपने दो या तीन एडवांटेजेस हो गए जब हम बेटा इंटरक्रॉपिंग की बात कर रहे हैं, राइट। और इसी की वजह से जो चौथा वाला पॉइंट है वो आ जाएगा, मतलब कि जैसे अपने पहले वाले में क्रॉप के जो सीड्स हैं वो मिक्स हो रहे थे, यहाँ पे जो क्रॉप के सीड्स हैं वो अलग-अलग रहेंगे, जिसकी वजह से जो अपने प्रोड्यूस है उसको हम प्रोड्यूस जो है मतलब जो हमारी फसल आ रही है कैन बी कंज्यूम्ड सेपरेटली, ठीक है, can be consumed separately, this is something जो कि हो सकता है, कंज्यूम भी कर सकते हो तुम, मार्केट में भी जाके बेच सकते हो, राइट। तो इसी वजह से ये जो है यहाँ पे ये देखा जा सकता है, है ना। और अगर हम इसकी बात करें कि क्या इसमें जो पैटर्न है, राइट, अगर इस पैटर्न की बात करें तो इस पैटर्न का बेटा कुछ रेशियो होता है, ठीक है, रेशियो फॉर क्रॉप प्लांटेशन या फिर सीड सोइंग भी आप कह सकते हो। तो यूजुअली, यूजुअली क्या होता है कि प्लांट्स जो हैं, अगर हम बात करें अपने मेन क्रॉप is to other crop जो दूसरा हम साथ में लगा रहे हैं, ठीक है? तो इसमें वन इज टू वन का रेशियो चल सकता है, ठीक है, कि आधा ये आधा वो। अब इसमें टू इज टू वन का रेशियो चल सकता है, राइट, या फिर वन इज टू टू का रेशियो चल सकता है, depending upon the need. Otherwise इसमें बेटा थ्री इज टू वन का रेशियो भी चल सकता है। तो इस रेशियो से जो है हम अपने अलग-अलग क्रॉप्स जो हैं वो यहाँ पे ग्रो कर सकते हैं। और इसके बीच में अगर आप चाहो तो जरूरी नहीं कि अदर क्रॉप एक ही टाइप का होगा, कि मैंने ये सिर्फ दो लगाया ना यहाँ पे, आप चाहो तो ये कर सकते हो कि मैंने मेन क्रॉप एक लगाई है, इसके साथ मैंने चाहे तीन तरीके के क्रॉप्स लगा दिए, है ना। वन इज टू थ्री का मतलब होगा कि आपने एक मेन क्रॉप लगाई और उसके साथ तीन अदर क्रॉप्स जो है वो उगाए हैं, राइट। तो इस तरीके से भी हम जो चीजें हैं बेटा वो कर सकते हैं, राइट, कि आपने एक ये लगा लिया और तीन हिस्से अलग अलग क्रॉप के, मतलब एक दो तीन टाइप के क्रॉप्स लगा लिए। तो ये जो चीज है ये हम देखने को मिलती है बेटा इंटरक्रॉपिंग में। और ये रहे आपके पास पूरे के पूरे इंटरक्रॉपिंग के नोट्स जो आप बिल्कुल से लिख सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर आपको ये सारी चीजें मिल जाएँगी, है ना, या सारी की सारी चीजें आपको बहुत इजीली मिल जाएँगी और आपको पता है कि कैसे मिलेंगी, राइट, जो मैं आपको थोड़ी देर में बता सकती हूँ। अब अगला क्रॉप रोटेशन, मतलब क्रॉप्स की अदला बदली। तो अगर हम बोले कि ये क्या होता है, तो क्रॉप रोटेशन जो है बेटा ये वो टेक्निक है, सबकी डेफिनेशन सेम तरीके से स्टार्ट होती है। It is the technique of growing two और more crops obviously on same piece of land, same piece of land. But यहाँ डिफरेंस क्या है, जैसे बाकियों में बेटा हमने साइमल्टेनियसली क्रॉप्स को ग्रो किया था, यहाँ पे हम एक पीस ऑफ लैंड पे क्रॉप्स को प्री प्लान्ड सक्सेशन में लगाएँगे, ठीक है, piece of land in pre planned succession. मतलब कि, मतलब कि लेट्स से यहाँ पे मैं कह रही हूँ अभी जो है, अभी अपने पास समर सीजन है, ठीक है, समर के टाइम पे मैंने इसमें लगा दिया क्यूकम्बर, क्यूकम्बर कह लो या कुछ भी लगा दिया। अब जब अपने पास रेनी सीजन आया तो मुझे यहाँ वापस से क्यूकम्बर नहीं लगाना। रेनी सीजन में या तो मैं इस पे राइस उगा लूँ, ठीक है, या फिर मैं इस पे उड़द दाल उगा लूँ, राइट। उड़द दाल तो चलो सर्दियों में आती है अपने, है ना, या फिर मैं इस पे कोई भी अपनी पीनट्स वगैरह जो है वो उगा लूँ, ठीक है, ये कर लिया। अब जब अपना अगला सीजन आ रहा है तो उस हिसाब से मैं क्रॉप के बाद क्रॉप जो है वो चेंज करती रहूँ। और इसका पता है फायदा क्या होता है? इसका बहुत फायदा होता है, क्योंकि ऑब्वियसली क्योंकि आप एक ही पीस के लैंड पे एक के बाद एक क्रॉप लगाओगे, और ऐसा नहीं है तुमने लेट्स से राइस लगाया, राइस के बाद तुमने फिर से राइस लगाया, इसके बाद फिर से राइस लगाया, फिर से राइस लगाया। अगर फार्मर्स ने बेटा ये काम किया, ये सीरीज फॉलो करी, तो अल्टीमेटली जो सॉइल है, सॉइल की जो बेटा फर्टिलिटी है वो तो एक दिन खत्म हो जाएगी, फिनिश हो जाएगी, क्योंकि इसने भी सारा खाना खा लिया, इसने भी खा लिया, इसने भी खा लिया, इसने भी खा लिया। अब भले ही तुम इसमें फर्टिलाइजर कितने भी डालो, लेकिन अल्टीमेटली तो सॉइल की फर्टिलिटी खत्म ही हो जाएगी ना, सॉइल के पास तो न्यूट्रिएंट्स बचेंगे ही नहीं अगर ऐसा किया तो। लेकिन अगर तुम यहीं पे अगर कह रहे हो कि चलो ठीक है मैंने वीट उगा लिया या फिर राइस उगा लिया, वीट के बाद तुम चाहो तो यहाँ पे पल्सेस उगा लो, कोई भी दाल के पौधा उगा लो, राइट। उसके बाद तुम वापस से चाहे वीट उगाओ, तुम्हें भले ही सेम ही क्रॉप उगानी है, लेकिन सक्सेशन में लगाओ कि वीट के बाद वापस से पल्स लगा देंगे, है ना। तो ऐसा होगा तो क्या होगा, ये जो वीट है, है ना, इसमें तुमने फर्टिलाइजर जो है इसको चाहिए, ये जो वीट है इट इज समथिंग, फर्टिलाइजर की जगह ना न्यूट्रिएंट लिखते हैं, इसको न्यूट्रिएंट जो है ये टेक करेगा। बट वही जो ये पल्सेस हैं, क्योंकि ये लेग्यूमिनस प्लांट्स हैं, ये जो है ये प्लांट के लिए नाइट्रोजन फिक्सेशन करेंगे, तो ये बेटा प्लांट को, यानी कि प्लांट नॉट एग्जैक्टली प्लांट, जो मिट्टी है, मिट्टी में टाइम एंड अगेन न्यूट्रिएंट्स को रिप्लेनिश करते रहेंगे, तो न्यूट्रिएंट जो है वो पल्सेस की वजह से वापस से सॉइल में आ जाएँगे, और यही न्यूट्रिएंट कौन इस्तेमाल करेगा, वीट इस्तेमाल करेगा। तो इस वजह से जो सॉइल फर्टिलिटी है वो बरकरार रहती है, और टाइम एंड अगेन जो क्रॉप है वो रोटेट होते रहते हैं। तो इसी चीज में अगर हम बोलेंगे कि भाई इसमें हम क्या-क्या चीजें देख सकते हैं, तो इसके अगर हम बोलेंगे कि क्या-क्या करें, तो इस केस में सिंपली आप बोल सकते हो कि क्योंकि, अरे यहाँ तो सब मिट गया, हाँ यहाँ पे ऐसे आराम से मिटाते हैं, यस, हम्म, तो यहाँ पे इसके एडवांटेजेस लिखते हैं, चलो जैसे बाकी सब में लिखे हैं ना, तो एडवांटेजेस की अगर हम बात करें तो सबसे पहला तो यही आएगा कि सॉइल फर्टिलिटी Is maintained. काफ़ी बढ़िया तरीके से जो सॉइल की फर्टिलिटी है बेटा वो हम मेंटेन कर सकते हैं। अब दूसरे नंबर पे, दूसरे नंबर पे क्या होगा कि क्योंकि तुम सॉइल को, नॉट सॉइल, क्योंकि तुम प्लांट्स को बार-बार बदल रहे हो। अब कुछ प्लांट्स हैं जिनकी रूट्स बहुत डीप जाती हैं, कुछ प्लांट्स जिनकी रूट ऊपर ऊपर ही रहती है, शैलो रहती है, है ना। तो जब भी तुम क्रॉप को चेंज करोगे तो क्योंकि डीप वालों को उखाड़ोगे तो मिट्टी अंदर से पूरी बाहर की तरफ आएगी और जो शैलो वाले हैं वो ऊपर ऊपर ही रहेंगे। तो इससे जो टर्निंग ऑफ सॉइल है ये भी इजीली हो जाता है। So turning and loosening of soil is done efficiently, ठीक है, काफी अच्छे से ये चीज बरकरार रहती है, थोड़ा सा हम्म, एफिशिएंटली, यस। नाउ अब अगर तुम आगे चलो तो यहाँ पे लेट्स से कि तुमने कोई पल्सेस उगाए, तुमने कोई दाल का पौधा उगाया और क्योंकि वो जो है वो लेग्यूमिनस प्लांट है तो हम ना उसे खेत में ही छोड़ देते हैं, राइट। उसे हम सिर्फ खेत में छोड़ देंगे ताकि कुछ टाइम बाद वो वहाँ डिकम्पोज होके वो मिट्टी में ही मिल जाए और फिर तुम वहाँ पे जब क्रॉप लगाओगे तो अल्टीमेटली उसे न्यूट्रिएंट मिल गया ना। तो इस केस में जो है अगर हम चाहें तो हम यहाँ लिख सकते हैं दैट क्योंकि यहाँ पे हम बार-बार क्रॉप को लगा रहे हैं तो यहाँ पे ओनली वन सॉइल प्रिपरेशन की नीड है, ओनली वन सॉइल प्रिपरेशन। और इसमें हम कह सकते हैं किसका प्रोसेस भाई, अपना प्लोइंग जो है, मतलब कि हल चलाने की प्रोसेस है, जो मिट्टी को पलटने वाली प्रोसेस है, तुमने एक बार कर दी तो वो जो है वो चल जाएगी दो तीन क्रॉप तक, is enough to grow, to grow two successive crops, not exactly two, आप टू से ज्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है। अब ये सब जब हो रहा है और तुम साथ ही साथ ऑब्वियसली अलग-अलग क्रॉप्स उगा रहे हो तो यहाँ पे जो पेस्ट इन्वेजन है वो भी कम हो जाता है, ठीक है। क्यों, अब इसका बताती हूँ रीजन, इसको भी पहले लिख देते हैं, इज रिड्यूस्ड। अब ऐसा है कि मान लो तुमने मक्के का पौधा उगाया है ना, अब मक्के का जब तुम पौधा, पौधा उगा रहे थे तो वहाँ पे कीड़े आएँगे, राइट। अब क्या हुआ कि जब तुमने उसमें से मक्के ले लिए, उस पेड़ में, उस पौधे में अभी भी जो कीड़े हैं वो प्रेजेंट है, एंड क्योंकि तुम मक्के के बाद फिर से मक्का लगाओगे तो वो कीड़े तो वहीं चले जाएँगे, है ना, वो खेत से कभी हटे ही नहीं। लेकिन अगर हम क्रॉप रोटेशन यूज कर रहे हैं तो क्योंकि मक्के के बाद ऑब्वियसली हम कोई और क्रॉप लगाने वाले हैं तो वो कीड़ा तो वहाँ पे बिल्कुल भी यूजफुल रहेगा ही नहीं। तो यहाँ तो भाई कोई बात ही नहीं हुई, बेचारे कीड़े का हो गया उल्लू, वो बन गया उल्लू कि तुम यहाँ थे, तुम सोच रहे थे कि तुम यहाँ पे अपनी जनरेशन बाय जनरेशन बढ़ाते जाओगे, लो हम तुमसे स्मार्ट है, हमने यहाँ पे पौधा ही नहीं लगाया।
मैंने प्लांट चेंज कर दिया, अब तुम मरो, तुम जाओ यहाँ से, ऐसे कैसे तुम मेरे पौधे को खराब कर दोगे, ठीक है। तो दिस इज समथिंग जो अपने क्रॉप रोटेशन की वजह से बेटा जो है हमें ऑब्जर्व हो सकता है, राइट। और इसकी वजह से है ना जो सॉइल है वो ऑब्वियसली हम ज्यादा अच्छी तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं। और आप चाहो तो यहाँ पे एक चीज लिख सकते हो कि क्रॉप रोटेशन हेल्प्स इन, इधर देखो सॉइल फर्टिलिटी मेंटेन तो है, इसकी वजह से हम सॉइल क्वालिटी को भी इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है, इम्प्रूविंग सॉइल क्वालिटी। सो ये चीज जो है ये भी यहाँ हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो गई बेटा अपनी बात क्रॉप रोटेशन की, एंड आई होप दैट यहाँ तक जो चीजें हैं वो सबको समझ आ गई होंगी, मेजर मेजर चीजें जो है एकदम से दिमाग में बैठ गई होंगी। यहाँ तक, यहाँ तक हमने अब बात कर ली थी अपने क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट की, कैसे हम पौधों को उगा रहे हैं। थोड़ा मैं साइड हो जाती हूँ, तभी मैं बार बार साइड हो जाती हूँ कि आपको सारी स्क्रीन जो है वो इजीली दिख जाए, राइट। तो यहाँ पे बेटा हमने सारी की सारी बात अपनी कर ली है कि क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट में हम क्या कर सकते हैं, कि कैसे जो क्रॉप हमने उगाया है उनको हम अच्छे से खाना पानी दे सकते हैं, और कैसे अगर लगाएँगे तो उससे कैसे क्या-क्या बेनिफिट हो सकता है, राइट। तो ये तो हमने बात कर ली। और यहाँ पे अगर आपने देखा हो तो इस टॉपिक में बार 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 ये पेस्ट वर्ड आया है, तो यहाँ पे काफी लोगों को डाउट भी होगा कि ये पेस्ट एग्जैक्टली होता क्या है, राइट। और क्योंकि हम कह रहे हैं कि इसका इन्वेजन कम हो रहा है, मतलब कि पेस्ट से हमें अपने पौधों को बचाना है, राइट। तो हम कैसे बचाएँगे? तो बेटा जी हम बचाएँगे इन्हें क्रॉप प्रोटेक्शन, क्रॉप प्रोटेक्शन के तहत। देखो बार बार ना फंबल हो जाता है फिर, प्रोडक्शन प्रोटेक्शन पता नहीं क्या क्या, राइट। तो क्रॉप प्रोटेक्शन की वजह से इस तरीके से हम अपने प्लांट्स को बचाएँगे। और हम अपने प्लांट को तीन मेन चीजों से बचाना होता है, that is weed, insect and obviously disease, right. तो इन तीन चीजों से क्योंकि हमें अपने पौधे को बचाना है तो हमें पता होना चाहिए कि हम कैसे बचाएँगे, राइट। तो इनको इन चीजों से बचाने के लिए बेटा हमें इस्तेमाल करना पड़ता है पेस्टिसाइड्स, राइट। अब पेस्टिसाइड्स जो होते हैं ये केमिकल प्रोडक्ट्स होते हैं, राइट। ये जो है बेटा ये केमिकल प्रोडक्ट्स हैं जिससे कि ऑब्वियसली हम वीड्स को मारेंगे। तो वीड्स को मारने के लिए हमारे पास वीडीसाइड्स हैं। तो वीडीसाइड्स क्या हो जाएँगे, क्यों है ये हमारे पास, टू कंट्रोल वीड्स, राइट। एक एक करके बताऊँगी कि वीड्स क्या होते हैं, राइट। एंड देन हमारे पास आ जाते हैं बेटा इसी में next category, that is of insecticide, ठीक है। इंसेक्टिसाइड नाम से ही थोड़े बहुत आइडिया लग गया होगा कि मैम इंसेक्ट्स की बात हो रही है, तो इसका क्या बेनिफिट होगा, टू कंट्रोल insects, to control insects. And lastly जो हमारे पास बच गया है वो रहेगा बेटा फंजीसाइड। अगर किसी भी तरीके का जो फंगाई है वो हमारे प्लांट में लग रहा है जिससे कि हमारे प्लांट को प्रॉब्लम हो सकती है, उससे हम बचाएँगे। जब हम पेस्टिसाइड्स की बात करेंगे तो इन तीन चीज़ों से मेन हम अपने क्रॉप को बचाते हैं, और क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है तो इसको हम एक जगह ठिकाने लगा देंगे ताकि ये आपको कॉन्टिन्यूसली दिखता रहे, ठीक है। तो ये बेटा इंपॉर्टेंस है अपने पेस्टिसाइड्स को यूज करने की, और ये कह सकते हैं कि पेस्टिसाइड्स हमारे पास किस किस तरीके के होते हैं, राइट। अब एक एक करके स्टार्ट करते हैं अपने वीड कंट्रोल या फिर बाकी चीजों के साथ। तो सबसे पहले टॉपिक्स उठाएँगे अपने वीड्स का, राइट। तो पहली चीज, ये जो वीड्स है ना, ये अपने खेत में जो अनवांटेड प्लांट्स हैं, कि तुमने मेन क्रॉप लगाई कि अरे वाह मुझे तो गेहूँ उगाना है, पर गेहूँ के साथ साथ जो फालतू के पौधे उगते हैं ना, जो हमने लगाए नहीं है, चाहे घास हो गई या फिर तुमने देखे होंगे कि खेत में ना कुछ आलतू फालतू के भी पौधे उगने लग जाते हैं। सो वो जो आलतू फालतू के पौधे, जो अनवांटेड प्लांट्स है, जो तुमने लगाए नहीं है, पर्पस नहीं है लगाने का हमारा, लेकिन वो फिर भी उग रहे हैं, वो बेटा वीड्स कहलाते हैं। अब चलो ठीक है, अनवांटेड है, उग रहे हैं, तो मैम इससे प्रॉब्लम क्या है? बेटा प्रॉब्लम तो बहुत ज्यादा है ना, क्योंकि वो प्लांट है तो उसको भी तो अपने सर्वाइवल के लिए खाना पानी चाहिए, और जब उसे खाना पानी चाहिए तो अल्टीमेटली वो किसका खाना खाएगा? जो हमने अपने पौधे को दिया है। तो ये जो वीड्स हैं बेटा, ये कंपीट कर जाते हैं, राइट, ये कंपीट करते हैं, यानी कि कंपटीशन करते हैं मेन क्रॉप के साथ। किस चीज के लिए? फूड के लिए, क्रॉप फॉर फूड, यानी कि जो हम न्यूट्रिएंट्स उन्हें दे रहे हैं। तो इस वजह से जो हमारा मेन क्रॉप है उसकी ग्रोथ जो है वो हैम्पर हो सकती है। So hamper growth of main crop. तो भैया जब हैम्पर कर रही है तो ऑब्वियसली मुझे थोड़ा ना रखना है अपने पास, मैं तो चाहूँगी कि इसको दफा कर दूँ यहाँ से। तो इसको अगर हमें हटाना है, इसको रिमूव करना है, तो इसके लिए अगर हम इसके रिमूवल के लिए लेट से हम यूज कर रहे हैं केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट्स, है ना, तो केमिकल प्रोडक्ट्स जो यूज करेंगे, यानी कि जो पेस्टिसाइड्स यूज करेंगे, उन्हें बेटा हम कहते हैं वीडीसाइड्स, राइट। इसमें अपने पास आ जाएँगे वीडीसाइड्स, ये नाम याद रखिएगा। और इसमें अगर एग्जांपल बोलूं तो टू फोर डी, ये बहुत फेमस वीडीसाइड जो है ये अवेलेबल है। इसके अलावा थोड़ा अगर और आगे चलें तो इसको हम मैकेनिकली भी निकाल सकते हैं, मतलब हाथ से उखाड़ के भी निकाल सकते हैं, ठीक है, मैकेनिकल तरीके से भी निकाल सकते हैं, इसमें हम इसको हैंड पिक कर सकते हैं कि हाथ से चुन चुन के निकाल दिया, या फिर जो सौ वगैरह होता है उससे निकाल सकते हैं, जो हाँसू होता है ना काटने वाला उससे, या खुरपी यूज करके भी हम इसे निकाल सकते हैं। इसके अलावा बायोलॉजिकल कंट्रोल भी हो सकता है बेटा, ठीक है। मैकेनिकल कंट्रोल है हमारे पास, इसके अलावा हमारे पास बायोलॉजिकल कंट्रोल है, मतलब कि मैं अपने खेत में ऐसे कीड़े छोड़ दूं जो कि इस वीड को खा जाएं, ठीक है, मेरे मेन क्रॉप को परेशान ना करें लेकिन इस वीड को खा जाएं, राइट। तो महाराष्ट्र या फिर बाकी अलग-अलग जगहों पे बेटा यूज होती हैं चीजें जो कि हम बायोलॉजिकल कंट्रोल के लिए आ, बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात कर रही हूँ अपने इंसेक्ट इन्वेजन की, ठीक है, कि भाई जो इंसेक्ट्स हैं वो मेरे प्लांट को खराब कर रहे हैं या फिर वो उस पर फीड कर सकते हैं, तो ऑब्वियसली अलग अलग कीड़े हैं जिसकी वजह से अलग अलग डिजीजेज हो सकती हैं, जिसको याद करने की आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन बस इतना याद रखो कि इंसेक्ट इन्वेजन से अगर हमें कंट्रोल चाहिए, मतलब इससे हमें चाहिए कि बस ये ना करें, तो हम यूज़ कर सकते हैं इंसेक्टिसाइड्स। इंसेक्टिसाइड्स हम यूज़ कर सकते हैं। एंड लास्टली हमारे पास जो डिजीजेज हैं बेटा, डिजीजेज की भी बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं, है ना। प्लांट में जो डिजीजेज हैं वो हमारी ही तरह एयर से भी हो सकती है, वाटर से भी हो सकती है, है ना। एयरबॉर्न डिजीजेज हो सकते हैं। डिजीजेज में अगर आप देखो तो मैं लिख ही देती हूँ यहाँ पे, एयरबॉर्न हो सकते हैं, ठीक है, या वाटर बॉर्न हो सकते हैं, या फिर ऑब्वियसली कोई डिजीज जो है किसी भी इंसेक्ट के थ्रू भी आ सकता है, है ना। और अगर एग्जाम्पल की हम बात करें तो रस्ट ऑफ वीट, बहुत बार ना जो गेहूं होता है, गेहूं के पौधे में ना एकदम से ऐसे ना काला काला सा हो जाता है, वो ब्लैक रस्ट ऑफ वीट बोलते हैं। जो कभी गन्ना अगर खाया हो तो गन्ने में देखा कभी कभी एकदम रेड कलर की लाइंस दिखने लग जाती है हमको बीच बीच में खाने वाले पोर्शन में, तो वो बेटा गन्ना जो है वो डिजीज्ड है, उसको red rot of sugar cane कहते हैं। इसके अलावा अगर एग्जाम्पल लिख दें हम तो लिख सकते हैं आराम से red rot of sugar cane. ये जो है ये कुछ डिजीजेज हैं। एंड ऑब्वियसली ये जो इंसेक्ट है या फिर डिजीज है, हमें इनसे भी अपने प्लांट को जो है वो बचाना है, राइट। तो जब हम बेटा इनसे इनको बचाने की बात करेंगे तो इंसेक्टिसाइड्स भी हमारे पास अलग-अलग तरीके के होते हैं और हमारे पास डिजीजेस भी अलग तरीके के हैं, राइट। तो इससे भी हम बचाएंगे और इससे भी। तो इंसेक्ट्स की अगर आप बात करो कि मैम इसमें क्या एग्जाम्पल्स हैं, तो इसमें बेटा बहुत सारे हैं, पर ना छोटे छोटे अगर आपने कभी वाइट वाइट कलर के पौधे देखे हो, अगर आपके घर पे गार्डन भी होगा ना, लेट्स से चलो आपने क्रॉप नहीं लगाया लेकिन गार्डन लगाया हुआ है जिसमें फूलों के पौधे हैं, तो कभी देखना कि काले या फिर ना वाइट वाइट कलर के ना एकदम से बड्स के पास या फिर जो अपने पत्ते होते हैं वहां पे कीड़े जम जाते हैं, उन कीड़ों को हम एफिड्स कहते हैं, राइट। ये जो है ये सबसे ज्यादा दुखी करते हैं, बहुत ज्यादा दुखी करते हैं। जब हम बात करते हैं अम, इंसेक्ट्स की तो, राइट। तो इससे ऑब्वियसली हमें बचाना है, तो हम किसका इस्तेमाल करेंगे, हम इस्तेमाल करेंगे अपने इंसेक्टिसाइड का। तो बेटा ये तरीका है जिससे कि हम अपने क्रॉप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, किस किस चीज से, वीड से, इंसेक्ट से और अपने अलग-अलग डिजीजेस से, राइट। तो यहाँ पे वीड्स जो है वो काफी ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं डिटेल में पढ़ना, इसलिए मैंने यहाँ पे प्रॉपरली बता दिया कि वीड्स क्या होते हैं और इनको, इनके रिमूव करने के क्या क्या तरीके होते हैं। इंसेक्ट्स में भी हमने देख लिया कि इंसेक्ट इन्वेजन हो सकती है, इसके लिए हम इंसेक्टिसाइड्स यूज करते हैं, और इंसेक्ट्स में भी हमने एग्जाम्पल जो है वो एक दो देख लिए। एंड लास्टली हमारे पास डिजीजेज आ जाते हैं जो कि एयरबॉर्न या फिर वाटर बॉर्न हो सकते हैं। एंड इसमें अगर एग्जाम्पल्स की हम बात करें तो रस्ट ऑफ वीट और red rot of sugar cane जो है वो यहाँ पर बहुत ही ज्यादा बढ़िया एग्जाम्पल साबित होते हैं, राइट। तो ये हो गई जी बेटा अपने सारे के सारे चीजों के बाद। अब मैं बीच में आ जाती हूँ, अब आई होप दैट यहाँ तक चीजें आप सबको मिल गई होंगी, राइट। तो यहाँ तक था बेटा अपना ये पूरा का पूरा क्रॉप यील्ड मैनेजमेंट, जिसमें कि हम अगर ये चीजें फॉलो करें तो हम अल्टीमेटली अपने क्रॉप की जो प्रोडक्शन है, जो क्रॉप की वैरायटी है, वो इम्प्रूव कर सकते हैं एंड हमें बढ़िया क्वालिटी की जो क्रॉप है वो मिल जाएगी और एकदम डिजीज फ्री या फिर जो भी इंसेक्टिसाइड्स या फिर ये पेस्टिसाइड्स वगैरह है ना, इन चीज़ों से फ्री रहेगी, राइट। तो ये था अपना क्रॉप मैनेजमेंट के बारे में। और इसके अलावा अगर हम बोलें तो ऑब्वियसली यहाँ पे जब हमने क्रॉप उगा ली तो उनको स्टोर नहीं करेंगे, या उस क्रॉप को हमें स्टोर करके भी तो कहीं रखना है ना, तो वही चीज हो जाती है स्टोरेज ऑफ ग्रेन्स। और इसको भी एक बार देख लेते हैं। तो जो भी बेटा हमने ग्रेन्स उगाए हैं, राइट, अब या तो हम इसे लार्ज स्केल पे उगाएँगे, है ना, लार्ज स्केल पे उगाएँगे या फिर स्मॉल स्केल पे उगाएँगे। तो जब तुमने इसको लार्ज स्केल पे उगाया तो ऑब्वियसली एक बोरी में डाल के नहीं छोड़ सकते, इनको अच्छे से कहीं रखना होगा। तो लार्ज स्केल वाले जो हैं बेटा, इनको सीलोज में रखते हैं या फिर ग्रेनरीज जो पूरा गोडाउन है अपने पास उसमें रखते हैं, राइट। और जब इनमें रखते हैं तो वी मेक श्योर कि यहाँ पे चूहे वगैरह की प्रॉब्लम ना हो, इसमें जो है कीड़े वगैरह ना लग जाए, तो इसीलिए इसके साथ हम या तो नीम के पत्ते वगैरह डाल रहे हैं जो कि ऑब्वियसली बड़े स्केल के उसमें पॉसिबल नहीं है, तो इसमें हम बेटा कुछ केमिकल्स यूज कर सकते हैं, या फिर हम ये इंश्योर करेंगे कि ये एकदम से एयर टाइट हो ताकि कोई कीड़ा, कोई भी डिजीज कॉज करने वाला या इनको खाने वाली चीज इसमें एंटर ना करे। और वहीं अगर हम स्मॉल स्केल की बात कर रहे हैं तो हम रख तो इसको बिल्कुल अपने जार्स में सकते हैं, लेकिन इसी के साथ हम करेंगे क्या, हम रखेंगे बेटा keep neem leaves, neem leaves इसके साथ to keep to keep insects away, ठीक है, ये चीज हम कर सकते हैं जब हम बात करते हैं अपने ग्रेन की लार्ज स्केल या फिर स्मॉल स्केल प्रोडक्शन की, राइट। तो ये वाली चीज हो गई अपने इसमें। एंड ऑब्वियसली जब हम बात करते हैं कि हमें स्टोरेज की नीड क्यों है, है ना, अगर मैं यहाँ पे ये भी लिख दूं स्टोरेज की नीड, तो obviously number one to keep the grains for longer time. आज उगाया आज थोड़ा ना खाने के लिए रखा है मैंने, काफी दिनों तक हमें चलाना है भाई, उस चीज के लिए स्टोरेज चाहिए। Number two, to keep it safe from insects या फिर रैट्स, चूहे वगैरह भी नहीं लगने चाहिए, राइट। तो ये जो है ये दो मेन पर्पस है हमारे इसके स्टोरेज के। एंड जब हम ये सारी चीज़ें कर लेते हैं तो हमारे पास अच्छा खासा जो अमाउंट ऑफ क्रॉप है, अब तो ग्रेन्स कहेंगे हम उन्हें, हार्वेस्टिंग के बाद वो हमें दाने दाने मिल जाते हैं जिससे हम यूज़ करके अपने अलग अलग प्रोडक्ट्स बनाते हैं। फिर वो फार्मर के वहाँ से मार्केट में भेज दिए जाते हैं जहाँ पे उसकी, um, ऑब्वियसली मॉडिफिकेशन होगी, गेहूँ से आटा बनेगा और उस आटे को हम खरीदते हैं और हम अपने घर पे रोटियाँ बनाते हैं, राइट। तो इस तरीके से जो बेटा क्रॉप है वो अपना सफ़र जो है वो तय करता है। और हमें अभी भी इस चैप्टर में काफ़ी लंबा सफ़र तय करना है, बट आज हम यहीं पे हॉल्ट लेंगे क्योंकि आज का जो टॉपिक है वो हमारा ख़त्म हो गया है। और अगर आपको ये सारे नोट्स चाहिए तो आपको पता है आपको क्या करना है, आपको डाउनलोड करना है Scoreplus app जो कि इजीली गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम पे भी, ताकि आपको सारे अपडेट्स जो हैं चाहे सिलेबस से रिलेटेड हो या फिर नोट अपलोड से रिलेटेड हो तो वो आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, right. So this is what you can do to learn more, to learn better. और हम क्या करने वाले हैं, हम दोबारा मिलने वाले हैं, तब तक के लिए हमेशा की तरह all of you are suppose to stay happy, healthy and safe. Bye.